वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। दोस्तों, आज के वीडियो के अंदर सिखों के साथ जुड़ी हुई चार बड़ी खबरें मैं आपको बताने वाला हूं। एक खबर भाजपा के साथ जुड़ी है, दूसरी कांग्रेस के साथ है, वहां पर भी सिखों का जिक्र है। तीसरी Ganganagar के सिखों के साथ जुड़ी है और चौथी जूडो के खिलाड़ियों के साथ जुड़ी हुई है। जूडो के खिलाड़ी थक कर परेशान होकर कहीं पर भी उनको किसी भी धार्मिक स्थान के अंदर जगह नहीं मिली तो वो गुरुद्वारे पहुंच गए। इसकी तस्वीरें दोस्तों मैंने कल कम्युनिटी पोस्ट के अंदर भी शेयर की थी। आइए अब इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, जहां जहां पर हमारी सरकार फेल होती है वहां पर केवल सरदार काम आते हैं, वहां पर केवल सिख काम आते हैं और सिखों को हमारी सरकार खालिस्तानी और आतंकवादी बताती है। और दूसरी तरफ जो राष्ट्रीय जांच एजेंसी है उसके अंदर एक संतोष वर्मा मंतोष नाम का बंदा है, भाजपा का कार्यकारी है, भाजपा का शायद कोई मिनिस्टर है, और उस बंदे ने आतंकवाद को बढ़ावा दिया, आतंकवादियों की भर्ती कर रहा था और उसके ऊपर एनआईए की दोस्तों रेड लगी। Ganganagar के Rajasthan के अंदर क्या हुआ जहां पर सरकार फेल हो गई और वहां पर सरदारों ने नाम है वो चमकाया है। भाजपा किसी को भी आतंकवादी खालिस्तानी कह सकती है, लेकिन इस बात के ऊपर आप आतंकवादी और खालिस्तानी कहकर बताना। Rajasthan के Ganganagar की बात करते हैं जहां पर जूडो बच्चों को गुरुद्वारे के अंदर langar सिखाया गया। जब ये जूडो खिलाड़ी, जूडो खेलने वाले बच्चे Rajasthan के एक बड़ी प्रतियोगिता के अंदर पहुंचे थे और वहां पर ये सड़क के ऊपर निराश होकर भटक रहे थे। रात के समय सड़क के ऊपर बच्चे बच्चियां सभी थे उसके अंदर, और वो जो बच्चे हैं उनको ना तो खाना पीना मिल रहा था और ना ही उनको रात रुकने के लिए जगह मिल रही थी, और उनको सरकार ने बुलाया था वहां पर। और आखिरी समय के ऊपर जो सरकारी बाबू था उसने अपना पल्ला झाड़ दिया, उसने अपने हाथ झाड़ दिए और वहां पर फिर सरदार काम आए। सरदार ने सरकार के नाक काटी है सरकार की, इस बार ये सरकार को हमेशा याद रहेगा। सुनिए, एक बार फिर बाबा दीप सिंह gurudwara सामाजिक सरोकारों के अंदर आक्रमी रहा। यह Ganganagar का दुर्भाग्य है कि इस शहर के अंदर आमंत्रित किए गए मेहमान बच्चे जूडो खिलाड़ी भोजन के लिए परेशानी झेले। यह विडंबना हमारे Ganganagar की है। कल से शहर के अंदर राज्य स्तरीय खेलों का आयोजन किया गया। 70 के करीब लड़के और लड़कियां सिरोही से Ganganagar पहुंचे। जिस जगह उन्हें ठहराया गया था उस जगह के आयोजकों ने जवाब दे दिया कि आज की रात आपको कहीं और गुजारनी पड़ेगी, आपका जो सफर है वो हम यहाँ पर कल से शुरू करवाएंगे। जिस जगह उन्हें ठहराया गया था उसके आयोजकों ने जवाब दे दिया कि सरकार के द्वारा जो खाने का प्रबंध है वो कल से होगा। अब बीती रात सिरोही से Ganganagar ये बच्चे पहुंचे थे और अब बीती रात को सफर कर कर भूखे प्यासे जो बच्चे आए थे रात के समय वहां पर पहुंचे थे, तो उनको जाएं तो वो जाएं कहां, उनको किसी भी धार्मिक स्थल के ऊपर कहीं पर भी जगह नहीं मिली थी। दो तीन धर्म स्थानों के ऊपर गए, जवाब वहां पर भी कोरा ही मिला। तभी रिद्धि सिद्धि निवासी कुलजीत कौर जी को इन बच्चों के बारे में पता चला तो उन्होंने तुरंत gurudwara बाबा दीप सिंह जी शहीद के मुख्य सेवादार तेजिंदरपाल सिंह टिम्मा से संपर्क किया और बच्चों के बारे में बताया। तुरंत सभी बच्चों को gurudwara साहिब बुलाया गया। प्रधान हरमीत सिंह बबलू की अगुवाई के अंदर मनमोहन सिंह मन्नी, हरनाम सिंह, संतोख सिंह, हरनाम सिंह, बलबीर सिंह ने langar की तैयारी शुरू कर दी।
और आधे घंटे के अंतराल के अंदर langar तैयार कर दिया। भूख से व्याकुल बच्चे langar ग्रहण कर कर भावविह्वल हो उठे, यानी कि उनका दिल गदगद हो उठा और उनके मन के अंदर इतना प्रेम उमड़ा और बोले, सर सुना था जिस शहर, गली और मोहल्ले के अंदर सरदार रहते हैं वहां पर कभी भी कोई निराश्रित नहीं रह सकता, वहां से कोई निराश्रित वापस नहीं आ सकता। और जहां gurudwara हो तो वहां पर सोने के ऊपर सुहागे की बात है। और आज यह बात हमने प्रत्यक्ष देख भी ली। सेवादारों ने बच्चों से मोबाइल नंबर लेकर जो खेल आयोजक थे, जिन्होंने खेल का आयोजन करवाना था, उनके साथ बातचीत की और वहां पर उन्होंने कहा, उन्होंने आग्रह किया कि इस शहर के अंदर एक भी बच्चा परेशान नहीं होना चाहिए। जो भी सेवा होगी gurudwara बाबा दीप सिंह जी हर पल तैयार है। और खेल आयोजकों के आग्रह के ऊपर शाम को तकरीबन 1200 बच्चों का langar शाम के लिए भी तैयार करना शुरू कर दिया था। सोच बस यही कि बच्चे सबके साझे होते हैं और फिर बेटियां बोझ नहीं जिम्मेवारी होती है। तेजिंदरपाल सिंह टिम्मा, जहां पर हमारी सरकारें फेल हो गई, जहां पर हमारे सरकारी बाबू फेल हो गए, वहां पर हमारे ये सरदार काम आए। इन्हीं सरदारों को हमारी जो सरकार है वो देशभक्त की जगह आतंकवादी और खालिस्तानी उग्रवादी का नाम देती है। तो भाई उग्रवादियों ने तो अब फिर से इन 70 बच्चों का पेट भरा है। अब आप, अ, सरकार जी, अब आप क्या कहोगे इन उग्रवादियों के ऊपर? अब आपके सामने ये सवाल है कि क्या हमेशा सिख ही इस प्रकार की पहल करेंगे? क्या हमारे हिंदू भाई और मुस्लिम भाई नहीं कर सकते हैं? सरदार तेजिंदरपाल सिंह टिम्मा और उनकी टीम का बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने इस प्रकार का सराहनीय काम किया। अब हम बढ़ते हैं खालिस्तानी और आतंक वाली बात के ऊपर। देखो, Rahul Gandhi ने अमेरिका के अंदर भाषण दिया था, बताया कि सिखों को कड़ा पहनने की अनुमति है, दस्तार पहनने की अनुमति है और सिख कृपान पहनकर भी भारत के अंदर जा सकते हैं। पर क्या सच में जा सकते हैं? क्योंकि Rajasthan के अंदर जब हमारी एक सिख बहन एग्जाम देने गई थी लॉ का, तो उसके ककार उतार दिए गए। उसको बोला ककार उतारो तभी पेपर देने दिया जाएगा। जब उसका विरोध किया, एक और सिख लड़के ने भी किया, तो उसको भी खालिस्तानी आतंकवादी बोलकर एनएसए लगाकर जेल के अंदर डाल दिया। सरदार तेजिंदर सिंह टिम्मा को भी पिछले समय के अंदर इसी प्रकार से देश विरोधी गतिविधियां करने वाला बताकर इनको जेल के अंदर डाल दिया गया। लेकिन जैसे ही Rahul Gandhi का ये बयान आता था, इसी के ऊपर कल Ravneet Singh Bittu, भाजपा के जो मंत्री हैं आज के समय, कल तक वो Congress के अंदर Rahul Gandhi का पानी भरते थे, लेकिन आज के समय Ravneet Bittu Rahul Gandhi को सबसे बड़ा आतंकवादी और देशद्रोही बता रहे हैं। मेरे शब्द नहीं है ये, डायरेक्टली Ravneet Bittu ने कल एक इंटरव्यू के अंदर प्रेस के साथ बातचीत करते हुए उन्होंने ये शब्द बोले, सुन लो।
Rahul Gandhi खुद देश के नंबर वन टेररिस्ट, अगर किसी को मेरे ख्याल से किस पे इनाम होना चाहिए पकड़ने के लिए, या देश का सबसे बड़ा दुश्मन जो जिसको लाना चाहिए एजेंसीज को, वो आज Rahul Gandhi है।
दोस्तों, Ravneet Bittu ने Rahul Gandhi को सबसे बड़ा आतंकवादी और देशद्रोही बता दिया। देखो बिट्टू इससे पहले देखो भाजपा के अंदर जाने से पहले कांग्रेस पार्टी के अंदर थे और वहां पर ये Rahul Gandhi के गुणगान गाते थे, लेकिन अब ये Rahul Gandhi को देशद्रोही और आतंकवादी बताते हैं। भाई किस प्रकार से इन बंदे का जो जन्म है वो कांग्रेस के अंदर हुआ, Ravneet Bittu का जन्म कांग्रेस के अंदर हुआ, बड़ा वहां पर कांग्रेस के अंदर हुआ और उग्रवादी बोल रहा है। सिखों को खालसा सरकार बनानी चाहिए, खालसा स्कूल एजुकेशन बोर्ड बनाना चाहिए, Khalsa university, Khalsa college, Khalsa school, Khalsa Gurmat Vidyalaya, Khalsa सरकार बनाइए, खालसा ट्रांसपोर्ट बनाइए, अपने बच्चों को पढ़ा लिखा कर बड़े बड़े पदों के ऊपर पहुंचाइए और वो आपकी सेवा करेंगे, आपकी कौम की सेवा करेंगे। पार्लियामेंट के अंदर आपके सिख रहत मर्यादा वाले सिख पहुंचेंगे तो आपकी आवाज उठाएंगे। इन लोगों के आपको मोहताज नहीं होना पड़ेगा जो थाली के चट्टू बट्टू होते हैं, कभी इस थाली का लड्डू तो कभी उस थाली का लड्डू। आज ये भाजपा की बोली बोल रहे हैं, कल को इनका मन करे तो ये कांग्रेस के अंदर आ जाए, फिर ये भाजपा के विरोध में बोलेंगे। मंत्रियों का ये चीजें जो है चलती रहती है। तीसरी खबर मैं आपको बताने वाला हूं कि सरदार तेजिंदर सिंह टिम्मा के खिलाफ कोई भी ऐसी देश विरोधी जो गतिविधि है वो साबित नहीं हुई थी। चौथी खबर इसी के साथ जुड़ती है। देखो, सिखों को खालिस्तानी आतंकवादी कहना बहुत आसान है, लेकिन भाजपा का एक मंत्री है, इस मंत्री का नाम है संतोष वर्मा और ये बलिया का निवासी रहने वाला है। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए की जांच के सामने के अंदर बलिया निवासी नक्सली संतोष वर्मा उर्फ मंतोष की प्रतिबंधित संगठन सीपीआई माओवादी के अंदर नए युवकों को भर्ती करने के अंदर अहम भूमिका थी। एटीएस की वाराणसी यूनिट ने तकरीबन 16 अगस्त 2023 को एक महिला और पांच लोगों के समेत इस दल के जो सीपीआई के माओवादी से संबंधित लोग थे उनको पकड़ा था, जो इस प्रकार से उग्रवाद और आतंकवाद फैला रहे थे। अब उसी जो दल था उस दल को चलाने वाला था ये संतोष वर्मा, जिसको मंतोष कहा जाता है। मामला ये कि ये जो बंदा है भाजपा के साथ संबंधित है। दोस्तों, जो भाजपा है वो दूसरों को बड़ी आसानी से आतंकवादी और खालिस्तानी कह देती है और दूसरों के ऊपर सारे के सारे जो लॉ है उसको थोप देती है। सीबीआई, ईडी, इन सभी का जो प्रयोग है भाजपा समय समय के ऊपर दूसरे लोगों के ऊपर करती रही है। लेकिन भाजपा का अपना मंत्री जो संतोष वर्मा है वो नक्सलवादी और आतंकवादियों को शामिल करते हुए पकड़ा गया है। दोस्तों, ये जो मंत्री है ये भी भाजपा का है, जो Ravneet Bittu मंत्री है वो भी भाजपा का है और जो तीसरी कंगना रनावत इन्होंने खुली छोड़ रखी है। तो भाजपा के अंदर लोगों को प्रमोशन तभी मिलती है जब वो दूसरे समुदाय, दूसरे लोगों के प्रति नफरत फैलाते हैं और दूसरों के प्रति वो इस प्रकार की हिंसक बातें बोलते हैं। लेकिन जब आप gurudwara के अंदर langar चला देते हो तो आपके ऊपर देशद्रोह का मुकदमा दर्ज हो जाता है। अमृतपाल सिंह ने कोई विद्रोह नहीं किया, उसके ऊपर आज तक कोई चीज साबित नहीं हुई, लेकिन इस संतोष वर्मा के ऊपर ये बातें साबित हो चुकी हैं। तो वहां पर अमृतपाल को जेल के अंदर बंद किया जाता है और यहाँ पर संतोष वर्मा खुलेआम घूमता है क्योंकि भाजपा का राज है। Ravneet Bittu है, उसने Rahul Gandhi को गलत बोल दिया और उसको आतंकवादी और देशद्रोही बोल दिया। और Rahul Gandhi को या विपक्ष के नेता को आप इस प्रकार से देश के सामने प्रेस इंटरव्यू करके उसको आतंकवादी, उग्रवादी बोल दे, तो ये बड़ी अपमानजनक बात है हमारे संविधान की, फ्रीडम ऑफ स्पीच की, कि आप किसी को भी खड़े होकर कहीं पर भी आतंकवादी, खालिस्तानी, उग्रवादी बोल देते हैं और सामने वाला आपको कुछ कहता नहीं। इसका मतलब ये तो नहीं कि सामने वाला दोषी हो गया। दोस्तों, जब कांग्रेस की सरकार थी हमारे भारत के अंदर 2014 से पहले, जिस तरह से आज ईडी और सीबीआई को भाजपा उपयोग करती है, इसी प्रकार से कांग्रेस भी उस समय उपयोग करती थी। लेकिन कभी भी किसी को खालिस्तानी, आतंकवादी, देशद्रोही कहकर ना तो उनको जेल के अंदर बिना बात के भरा जाता था। पंजाब सरकार ने अमृतपाल और उनके साथियों के ऊपर एनएसए लगाया हो, जिसका कोई सबूत अभी तक ये प्रूफ वहां पर साबित नहीं कर पाए हैं। अब 18 सितंबर आ चुकी है और 18 सितंबर को जो पेशी होगी, अब इसके ऊपर देखा जाएगा कि कौन सी बड़ी अपडेट आती है। आज के वीडियो के अंदर मैं आपसे यही अपील करना चाहता था कि जहां पर सरकारें फेल हो जाती हैं वहां पर सरदार काम आते हैं, और जब सरदार काम आते हैं तो सरकार को सरदारों से नफरत हो जाती है। फिर सरदार सरकारों को ही पकड़कर सरकारी जेल के अंदर बंद कर देती है। सरकारी अदालत के अंदर ये केस चलता है और फिर से सरकारी फाइलों के ऊपर धूल जम जाती है। ये सबसे बड़ा सवालिया निशान है। और दूसरी तरफ जो Rahul Gandhi है, Rahul Gandhi को उग्रवादी, आतंकवादी कहना आप किस प्रकार से इसको जायज ठहराते हैं? साथ के साथ सिख भाइयों को एक अपील है कि आप लोग अपने बच्चों को पढ़ाइए, I S P C S बढ़ाइए और अपने ही गुरसिख बंधु को एमपी और एमएलए के इलेक्शन लड़वाइए, तभी आप लोगों की जो आवाज है वो बुलंद हो पाएगी। आज के वीडियो के अंदर आपको जानकारी कैसी मिली कमेंट करके जरूर बताना। मिलेंगे नए वीडियो के अंदर। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।